अच्छी गहरी नीन लेना अच्छे स्वास्त के लिए बहुत जरूरी है अगर आप रात में अच्छी नीन नहीं ले रहे हैं तो सारा दिन आप ठके ठके रहेंगे और आपको सिर्दर्ण और शरीर में दर्द जैसी परिशानिया भी हो सकती है हम क्या खाते हैं इसका सीधा प्रभाव हमारी नीन पर पड़ता है तो अगर आपको नीन ना आने की समस्या है तो आप आज की इस वीडियो को लास तक जरूर देखें हेलो फ्रेंज वेलकम टु लिविंग हेल्दी मैं हो रिचा शर्मा अगर आप रात में अच्छी गहरी नीन देना चाहते हैं और सुबह बिलकुल फ्रेश और एनरजेटिक होकर उठना चाहते हैं तो ये साथ चीजें आज से ही अपनी डाइट में इंक्लूड करें केले के गुणों को हम में से कौन नहीं जानता केला अपने आप में एक कम्प्लीट फूड है ये फाइबर, कार्बोहाइडरेट, आइरन और मेगनेजियम का एक बहुत अच्छा सोर्स है केले के इन सब गुणों के अलावा ये अच्छी गहरी नीन के लिए भी बहुत हेल्पफुल है केले में सेरोटोनिन और मेलाटोनिन होता है, जो अच्छी नीन के लिए बहुत फाइदेमंद है केले में मौझूद फाइबर भी नीन लाने में सहायता करता है इसलिए अगर आपको नीन ना आने की परिशानी है तो आप केले को अपनी डाइट में जरूर इंकलूड करें अगर आपको रात में नीन ना आने की समस्या है तो आप पालक जरूर खाएं वैसे तो पालक में पाय जाने वाले विटमिन्स और मिनेरल्स अच्छी सेहत के लिए बहुत जरूरी है पर पालक ट्रिप्टोफन का भी अच्छा सोर्स है जो माइन को रिलाक्स करके अच्छी नीन के लिए बहुत हेल्पफुल है रेगुलरली पालक खाने से नीन ना आने की समस्या से छुटकारा पाया जा सकता है नमबर तीन, कैमोमाईल चाए कैमोमाईल चाए एक तरह की हर्बल चाए है जिसके बहुत से हेल्प बेनिफिट्स है Chamomile चाय में epigenin नाम का एक antioxidant होता है जो हमारी anxiety को कम करके हमारे दिमाग को शांत करता है अगर आपको अपनी नींद की quality इंप्रूव करनी है तो आप रात में सोने से पहले एक कप Chamomile चाय ज़रूर पीएं Number 4. गरम दूद सदियों से रात के खाने के बाद गरम दूद पीने का रिवाज हमारे देश में रहा है आयूर्वेद के हिसाब से भी इसके कई लाब है दूद पोशक तत्वों से भरपूर तो होता ही है इसके अलावा ये अच्छी peaceful नींद लेने के लिए भी बहुत helpful है दूद में ट्रिप्टोफन नाम का एमिनो आसिड होता है जो अच्छी नींद को एंकरेज करता है तो अगर आप नींद ना आने की समस्या से छुटकारा चाहते हैं तो रात को सोने से पहले एक गलास गरम दूद ज़रूर पिए नमबर पांच बदाम वैसे तो बदाम हमारे शरीर और दिमाग दोनों के स्वास्थ के लिए बहुत ही लाबदायक है पर क्या आप जानते हैं कि अच्छी नींद के लिए भी बदाम बहुत जरूरी है बदाम में मेलेटरनल नाम का हार्मोन होता है जो हमारी नीन के लिए बहुत पाइदेमंद है इसके अलावा बदाम मेगनेजियम का भी अच्छा सोर्स है और मेगनेजियम हमारी नीन की क्वालिटी को बहुत इंप्रूव करता है नियमित रूप से बदाम खाने से शरीर में कॉर्टिजॉल नाम का स्ट्रेस हार्मोन भी कम हो जाता है अगर आपको नीन ना आने की परिशानी है तो आप रात को सोने से पहले बदाम जरूर खाएं इससे आपको जरूर लाब मिलेगा नमबर 6 कीवी बहुत सी मेडिकल रिसर्च में ये देखा गया है कि जिन लोगों ने एक महिने तक सोने से एक घंटे पहले दो कीवी खाए उन्हें बिस्तर पर लेटते ही जल्दी नीन आ गई और उनकी नीन की कॉलिटी में भी सुधार देखा गया कीवी एक ऐसा फल है जिसमें नीन बढ़ाने के बहुत से गुण पाये जाते हैं जैसे मेलाटोनिन, पोटाशियम, मेगनेजियम, फोलेट और कैल्शियम नमबर 7 तुलसी तुलसी के अनेग गुणों के कारण इसे हर्ब्स की रानी कहा जाता है और शास्त्रों में इसका बहुत महत्व है तुलसी को सर्दी जुखाम पेट की समस्या दूर करने के लिए तो यूज किया ही जाता है इसके अलावा तुलसी स्ट्रेस और एंग्जाइटी को कम करती है और अच्छी नीद को भी एंकरेज करती है तो अगर आपको नीद ना आने की समस्या है तो आप रात में सोने से पहले तुलसी के 3-4 पत्ते जरूर खाएं इन सभी चीजों के अलावा अच्छी नीद के लिए ये बहुत जरूरी है कि आप नियमित रूप से एक्सेसाइज करें अगर आपका शरीर ठकेगा नहीं तो रात में आपके लिए सोना और मुश्किल हो जाएगा इसलिए रेगुलर्ली आदा गंटा जरूर टहले और योग और प्राणायाम को अपनी दिंचरिया में जरूर शामिल करें अगर आप दिन में सोते हैं तो बहुत देर के लिए ना सोएं सिर्फ आदा गंटा ही सोएं रात में सोने के तीन घंटे पहले खाना खाएं और खाना हलका ही खाएं रात को सोने के एक घंटे पहले तक टीवी, फोन और लाप्टॉप न यूज़ करें दिमाग को रिलाक्स करने का प्रयास करें और पॉजिटिव चीज़ें सोचें अपने रूम की लाइट्स हलकी कर दें और बालों में तेल से मालिश करें इन सभी चीजों से नीद आने में हेल्प मिलेगी So friends, hopefully आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक और शेर जरूर करें और इस तरह के और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं I thank you so much for watching my video. See you in the next one. Till then, stay healthy and stay happy. झाल झाल